चावल से जुड़ी बड़ी खबर। जी हां, आपको बता दें कि अब 25 किलो से अधिक की पैकिंग में बेचे जाने वाले चावल पर जीएसटी लागू होने की संभावना है, जिसके चलते माना जा रहा है कि जिसका घरेलू बाजार भाव पर असर पड़ेगा। दरअसल इसके लिए जो सुझाव दिया गया है, उसमें चावल को एक कृषिगत फार्म उत्पाद नहीं माना गया है। जीएसटी काउंसिल की इस सिफारिश के आधार पर केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड द्वारा जारी नवीनतम सर्कुलर से पता चलता है कि 25 किलो से अधिक की पैकिंग वाले चावल की बिक्री यदि होलसेल में की जाएगी तो उस पर टैक्स लग सकता है, क्योंकि उसे कृषिगत फार्म उत्पाद की श्रेणी से बाहर माना गया है। केवल कृषिगत फार्म उत्पाद यानी खेतों में पैदा होने वाली जिन्सों को ही फार्म उत्पाद के रूप में क्लासिफाइड किया गया है, जिस पर जीएसटी नहीं लगाने का प्रावधान है। दरअसल चावल को आटा तथा दालों की कैटेगरी में रखने पर विचार हो रहा है, जिस पर जीएसटी लागू है। बोर्ड तथा जीएसटी काउंसिल का मानना है कि मूल कृषिगत फार्म जिन्स धान है, जबकि चावल उसका प्रोसेस्ड उत्पाद है। इसी तरह गेहूं मूल एवं आटा प्रोसेस्ड उत्पाद है, जैसे दलहन मूल उत्पाद एवं दली दालें उसका प्रोसेस्ड उत्पाद है। 25 किलो से अधिक मात्रा में पैक वाले चावल की बिक्री अगर लूज रूप में होती है तो उस पर जीएसटी लागू हो सकता है। इस संबंध में उद्योग व्यापार क्षेत्र की ओर से आने वाली प्रतिक्रियाओं का इंतजार किया जा रहा है। जानकारों का कहना है कि सरकार के इस निर्णय से चावल का घरेलू बाजार भाव कुछ और बढ़ सकता है, जबकि पहले ही वह काफी ऊंचे स्तर पर चल रहा है। खाद्य महंगाई को नियंत्रित करने का सरकार का प्रयास भी इससे प्रभावित होगा। महंगाई नियंत्रण के उद्देश्य से ही टुकड़ा चावल एवं गैर बासमती सफेद चावल का व्यापारिक निर्यात बंद किया गया है। सीबीआई द्वारा जारी सर्कुलर में कहा गया था कि 18 जुलाई 2022 से दालों, चावल, गेहूं जैसे अनाजों, आटा आदि पर जीएसटी प्रभावी होना था जब वह प्री पैकेज्ड तथा लेबल युक्त हो, बशर्ते उसकी पैकिंग 25 किलो से अधिक की मात्रा में एक सिंगल पैकेज में हुई हो। लूज रूप में इसकी बिक्री पर जीएसटी लागू हो सकता है। पूरी स्थिति जल्दी ही स्पष्ट होने की उम्मीद है। Bureau report, Market Times TV.